दोस्तों नमस्कार। गर्मियों का मौसम आ रहा है और गर्मियों के मौसम में हमारे डॉग में हाँफने की शिकायतें बहुत ही ज़्यादा होती है। तो आज मैं कुछ ऐसा आपको बताने जा रहा हूं, ऐसा एनर्जी ड्रिंक आपको बताने जा रहा हूं जो अगर आप गर्मियों के मौसम में पिलाते हैं तो भाई हाँफने की शिकायतें बिल्कुल कम हो जाएगी। और ये एनर्जी ड्रिंक घर पे ही बनाना है, घर पे ही तैयार करना है, घरेलू ही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए, आप अगर एनर्जी ड्रिंक तैयार कर रहे हैं तो उसमें आप एक विशेष बात ध्यान रखिए कि आपको नंबर वन जो चीज़ यूज़ करनी है वो है बटर मिल्क। बटर मिल्क यानी छाछ, ये सभी घरों में उपलब्ध रहती है और इसे खट्टा नहीं देना है और ना ही मीठा देना है। आपको नॉर्मल जो छाछ होती है वही छाछ आपको अपने डॉग को पिलानी है। ये बहुत ही शानदार एनर्जी टॉनिक का काम करेगी, बहुत सारे विटामिन से भरपूर है और बहुत ही गुणकारी है। गर्मियों में डिहाइड्रेशन किसी भी सूरत में होने ही नहीं देगी। तो भाई ये बहुत ही शानदार है, इसे आप दीजिए, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा आपने नाम सुना होगा गोंद कतीरे का। गोंद कतीरा जो मैं अक्सर वीडियोस में बताता हूँ, गर्मी के मौसम में बहुत अच्छा रहता है। तो गोंद कतीरा जो आप फोटो में भी देख पा रहे हैं, इसके पाँच या सात दाने आप ले लीजिए और पानी में मिला दीजिए। एक या दो घंटे तक उसे आप पड़ा रहने दीजिए। उसके बाद वो हल्का सा पानी जो है वो डिसकलरिंग हो जाएगा। उस पानी को अगर आप पिलाते हैं, गोंद कतीरा खा ले डॉग, कोई दिक्कत नहीं है। और वो पानी अगर आप पिलाते हैं दिन में एक बार, दो बार, तीन बार, ये जो पाँच सात मैंने पार्टिकल बताए ये पूरे दिन के हैं, तो आप उस पानी को अगर पिलाते हैं तो भाई गजब का ये एनर्जी टॉनिक का काम करता है और बहुत ही शानदार तरीके से रिहाइड्रेशन थेरेपी जो होती है, जो डिहाइड्रेशन की उल्टी होती है, तो वो डिहाइड्रेशन भी नहीं होने देगी, शरीर में गर्मी नहीं होने देगी, तो पेंटिंग की शिकायतें भी बहुत ही कम रहेगी। और जो एनर्जी का हास पेंटिंग के रूप में होने वाला है भाई वो रुक जाएगा और डॉग जो है वो गर्मियों के मौसम में भी आपको एकदम से हेल्दी और मोटा तगड़ा मिलेगा। इसके अलावा आप दही खिलाते रहें। दही यानी कर्ड बहुत ही अच्छा रहता है। आप पर डे जितू जितना भी आप खिला रहे हैं उसका दस से बीस परसेंट आप दही खिला सकते हैं। दही ना मीठा होना चाहिए और ना ही खट्टा होना चाहिए। दही भी आपको नॉर्मल लेना है, खाने में ऐड कर सकते हैं, किसी भी खाने में मिला करके दे सकते हैं, तो अलग से भी दे सकते हैं। दही डॉग के लिए बहुत ही शानदार रहेगा गर्मियों में। तो भाई ये तीनों चीज़ें आप दीजिए, छाछ या दही दोनों में से एक दे दीजिए, गोंद कतीरा और इन दोनों में से एक आप साथ में भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पूरी तरीके से अगर डिहाइड्रेशन नहीं होगा तो हमारा डॉग गर्मियों में मोटा तगड़ा हेल्दी रहेगा और बड़ी बात बीमार नहीं होगा, सुरक्षित रहेगा।